हे विनर्स, अगर आपकी जिंदगी में भी अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं तो आज का वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि आपको बहुत सी बातों के जवाब, बहुत से सवालों के जवाब आज इस वीडियो में मिलने वाले हैं और ये वीडियो सीधा आपके दिल तक उतरेगा। बस वीडियो पूरा जरूर देखना। अच्छा, ऐसा कई बार लगता है कि जिंदगी मस्त हो गई अब एकदम, है ना? लाइफ मस्त, एनर्जी मस्त, हेल्थ मस्त, पैसा मस्त, रिलेशनशिप मस्त, और इसे ही जिंदगी का पीक कहा गया है। और कई बार ऐसा लगता है कि जिंदगी खत्म सी हो गई है बिल्कुल, हेल्थ पस्त, एनर्जी खस्त, पैसे में दस्त और रिलेशनशिप ध्वस्त। <laughs> होता है <coughs> सॉरी, होता है कि नहीं कई बार ऐसा? और जब ऐसा लगता है ना कि यार जब फाइनेंशियल बहुत ज़्यादा ब्रेकडाउन या अप्स एंड डाउन चल रहे होते हैं तो लगता है कि यार ये सब कुछ मोह माया है, क्या लेके आए थे जग में, क्या लेके जाएंगे, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाएंगे। और जब रिलेशनशिप्स में अप्स एंड डाउन चल रहे होते हैं तो लगता है कि यार बाबा ही बन जाते तो अच्छा था। जोक्स अपार्ट, इसी को कहा गया जिंदगी की वैली। और अगर आपने कभी भी ये लाइफ में peaks and valleys को फेस किया हो तो आज की book summary जो आपके साथ शेयर करने वाला हूं, जिसका नाम है peaks and valleys, जिसको Spencer Johnson ने खास आपके लिए ही लिखा है। इसीलिए मैंने बोला कि क्योंकि मैंने भी लाइफ में बहुत बार इन peaks and valleys को, अप्स एंड डाउन्स को फेस किया है, तो मुझे भी बहुत सी चीज़ों के जवाब मिले जो आपको भी शायद इस वीडियो से मिल जाएं। अच्छा, आप जब भी कभी पहाड़ों में गए होंगे तो आपने एक पैटर्न ज़रूर नोट किया होगा वहां पर कि दो पीक्स को एक वैली कनेक्ट कर रही है और दो वैलीज को एक पीक कनेक्ट कर रहा है। होता है कि नहीं ऐसा? ठीक उसी तरह हमारी लाइफ में भी यही साइकिल चलता है। और अगर आप थोड़ा सा पैरेलली ऑब्जर्व करोगे तो आप देखोगे कि कहीं पर पीक्स हैं और कहीं पर वैलीज हैं। ठीक इसी तरह लाइफ में भी अगर आप ऑब्जर्व करोगे, और ये चीज आपको बहुत ज्यादा सुकून और कॉन्फिडेंस देती है आपकी जिंदगी को लेकर के, कि अगर लाइफ के किसी एक एरिया में आप वैली में हो तो आप देखोगे कि आप बहुत सारे और एरियाज में पीक पर भी होगे। अगर मान लो हमारे फाइनेंसेस थोड़े से डाउन चल रहे हैं लाइफ में, फाइनेंशियल एरिया में स्ट्रगल कर रहे हैं, तो आप देखोगे कि हेल्थ जो है वो पीक पर है या एनर्जी जो है वो पीक पर है, रिलेशनशिप्स पीक पर है। तो अगर लाइफ के एक एरिया में वैली है तो बाकी बहुत सारे एरियाज में पीक भी होगा। तो जब भी आप ये पैटर्न नोट करोगे ना तो आप पाओगे कि यार अगर मैं किसी बहुत बड़े से बड़े पीक पर भी पहुंच जाता हूं तो भी उसके आगे और बहुत सारी बहुत सारी पीक्स होंगी, और वो जिस पीक पर मैं अब हूं वो कभी ना कभी किसी ना किसी के लिए तो चीज के लिए वैली बनेगा, क्योंकि लाइफ में ग्रोथ का स्कोप हमेशा बना रहता है। तो अगर हम किसी एक चीज में स्ट्रगल कर रहे हैं तो थोड़ा सा नजर दौड़ा करके देखोगे तो पाओगे कि बहुत सी जगह पर बहुत से हाइज हमारी जिंदगी में हमारे साथ कनेक्ट हो रहे हैं, उनका बेनिफिट लेना है इस वैली से निकलने के लिए। कितनी भी गहरी वैली हो, लेकिन अगर आप चलते रहे और उन बाकी की पीक्स को ऑब्जर्व करते रहे तो एक ना एक दिन उस लाइफ के एरिया में जिसमें आप वैली में हो, उससे भी आप ज़रूर बाहर निकल जाएंगे। बस ज़रूरी है चलते रहना। और ऑथर एक बहुत खूबसूरत बात बोलते हैं peaks and valleys में, वो ये कि जब भी हम पीक पर होते हैं ना और उस पीक से वैली में जब जाते हैं तो उसका सबसे बड़ा कारण जानते हैं क्या होता है? उसका कारण होता है अपने आप को अपग्रेड ना करना जब इंसान पीक पर पहुंच जाता है। क्योंकि बहुत बार हमें ऐसा लगता है कि हमने तो वो अचीव कर लिया या हम तो बहुत ऊपर की चोटी पर आ गए, अब तो सब कुछ जिंदगी में अच्छा होने वाला है। Spencer Johnson ने एक और बहुत खूबसूरत बुक लिखी है, who moved my cheese. अगर आपने पढ़ी हो तो बहुत अच्छा, नहीं पढ़ी तो मुझे बताना, मैं नेक्स्ट समरी उसकी ही आपके साथ शेयर करूंगा। उसमें भी इंसान को यही भाव रहता है कि जो मुझे मिल गया है बस अब तो मेरे को ये मिल ही गया है, this is permanent, ये मेरे पास रहेगा ही रहेगा। तो जब भी लाइफ के वो पीक्स को आप टच करें तो उस समय पर बहुत ज़रूरी है दो बातों का ध्यान रखना। सबसे पहला कि डाउन टू अर्थ रहना, चाहे हम कितनी ही पीक पे हों लेकिन हैं तो अभी भी ज़मीन पर ही, और उस ज़मीन के साथ जुड़े रहना। और दूसरा ये अपने अंदर ईगो का भाव ना आने देना कि मैंने तो पता नहीं क्या अचीव कर लिया, मैंने यानी मैंने खुद ने अचीव कर लिया। और बहुत से लोगों को ये लगता है कि भगवान तो अपुन ही है, अपुन ही you know, क्योंकि उस भगवान कोई अपग्रेडेशन की ज़रूरत नहीं है तो वो अपग्रेड नहीं करता, उसको लगता है कि हंड्रेड प्रो मैक्स लेवल पर मैं पहुंच चुका हूं। तो यही एक वो बहुत बड़ी गलती है जिस वजह से हम वापस से अपनी लाइफ की वैली में आ जाते हैं। और एक और बहुत खूबसूरत की टेक अवे जो बहुत से लोग इस बुक को पढ़ने वाले भी और पढ़ाने वाले, बताने वाले भी मिस कर जाते हैं, क्योंकि बहुत छटल तरीके से ये बताया गया है, वो ये कि जब भी हम अपनी लाइफ की पीक में होते हैं ना, उस टाइम पर कई लोग अपग्रेडेशन पर ध्यान दे रहे होते हैं, लेकिन वो सिर्फ अपनी इंटेलिजेंस को अपग्रेड कर रहे होते हैं। जबकि जब हम लाइफ के पीक पर हों तो हमें अपने इमोशनल इंटेलिजेंस को भी अपग्रेड करना है, हमें अपने इमोशंस पर भी काम करना है। और आप देखोगे कि लाइफ की वैली से अक्सर वो लोग नहीं निकल पाते जो इमोशनल ब्रेकडाउन का शिकार हो जाते हैं, जो अपने इमोशंस को रेगुलेट नहीं कर पाते। और ऐसा अक्सर कहा जाता है कि अपने इमोशंस पर काम करने का जो सबसे सही समय होता है वो होता है लाइफ का पीक, वो होता है वो हैप्पीनेस का मोमेंट। क्योंकि वो सैड मोमेंट्स में या वो डाउन टाइम में उतना आसान नहीं होता अपने इमोशंस को कंट्रोल करना या उनके ऊपर काम करना, लेकिन हैप्पी मोमेंट्स में, लेकिन वो लाइफ के पीक में अगर आपने अपने इमोशनल इंटेलिजेंस पर फोकस किया, अपने इमोशनल कोशेंट को बढ़ाया और कैसे आपके इमोशंस जो हैं आपकी लाइफ को गवर्न कर रहे हैं इनको थोड़ा सा ऑब्जर्व किया, तो बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है लाइफ की किसी भी वैली से बाहर निकलना। क्योंकि एक्चुअल में जब लाइफ की वैली में हम होते हैं ना, तो हमारी इंटेलिजेंस या हमारी स्किल्स या हमारा फोकस या हमारी शार्पनेस से ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारा इमोशंस पर कंट्रोल। तो अगर इमोशनल इंटेलिजेंस पे काम किया पीक में, यकीन मानना ज़िंदगी की कोई वैली आपको वैली में रोक नहीं पाएगी। एक और खूबसूरत लर्निंग जो ऑथर इस बुक में हमें देते हैं, वो बोलते हैं कि एम्ब्रेस द वैली.
अक्सर हम ये गलती करते हैं, हर इंसान ये गलती करता है कि जब भी वो पीक पर होता है ना, उसको तो वो बड़ी खुशी से सहर्ष स्वीकारता है कि यार ये देखो मैंने क्या कर दिया लाइफ में, मैंने पता नहीं देखो ये मेरे पास पैसा बहुत आ गया, मेरी हेल्थ देखो, मेरी फिटनेस पे काम किया, मैंने रिलेशनशिप्स पे काम किया। वो मैं का भाव बहुत जल्दी आता है ऊपर होते हैं जब। लेकिन जब वैली में होते हैं ना, तो इंसान ढूंढ रहा होता है कि किसको ब्लेम किया जाए, किसकी वजह से जो है मैं इस वैली में आया हूं। लेकिन ऑथर कहते हैं कि अगर हमने उसको एम्ब्रेस करना सीख लिया, उस वैली को भी एम्ब्रेस किया, गले लगाया, तो जब भी हम किसी चीज को एम्ब्रेस कर लेते हैं ना, हम अपना लेते हैं, तो उससे जो रेजिस्टेंस है, जो उसको धक्का देने का भाव है, रोकने का भाव है, वो खत्म हो जाता है। क्योंकि इंसान की सबसे ज्यादा एनर्जी उस को एम्ब्रेस ना करने पर लग रही होती है, उसको टालने पर कि यार ये सिचुएशन कैसे आ गई, और आ गई तो मैं तो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं हूं, ये कैसे हुआ, किसकी वजह से हुआ, यहां पर सारा फोकस चला जाता है। लेकिन जो भी हुआ, जैसे भी हुआ, वो वैली को अगर हम एम्ब्रेस कर लें, गले लगा लें कि हुआ तो हुआ, ठीक है, और एम्ब्रेस करने के बाद हम एनालिसिस करें कि ये हुआ तो क्यों हुआ और इसको कैसे ठीक किया जा सकता है। इनको ऑब्जर्व करने की जरूरत है। और ऐसा कहा जाता है कि ये जो Tough Times आते हैं, ये आते ही इसलिए हैं कि दोबारा ना आए। <laughs> कॉन्ट्राडिक्टरी है। ये Tough Times आते ही इसलिए कि दोबारा ना आए क्योंकि हम किसी चीज से तभी इम्यून हो सकते हैं जब हम उसको एक बार फेस कर लें। जैसे अगर मान लो आपको बिजनेस में लॉस हुआ या धोखा मिला, तो आप एनालाइज करके देखो कि आप पाओगे कि वाकई यार किसी गलत इंसान पर ट्रस्ट किया जिसकी वजह से मुझे ये लाइफ की वैल्यू मिली। तो यानी कि अब ये सिचुएशन जो आई है ये इसलिए आई है कि जिंदगी में दोबारा ना आए, तो इसका मतलब है कि इससे एक लर्निंग लो, इसको एनालिसिस करो। जब भी लाइफ के किसी फाइनेंशियल एरिया में अगर आप मान लो स्ट्रगल कर रहे हो तो आप एनालिसिस करो, लिखो, और लिखने पर आप देखोगे कि यार हाँ, ये मेरे पास पैसा तो आया था लेकिन मैंने उस पैसे का सम्मान नहीं किया, मैंने उस पैसे को इज्जत नहीं दी, हमेशा घर से बाहर धक्का देता रहा और आज उसने <laughs> मुझे घर से बाहर धक्का दे दिया है। तो कहने का मतलब यह है कि जब भी हम एनालाइज करते हैं ना, तो बहुत से सवालों के जवाब मिलते हैं, और ये एनालाइज करना होता है हमेशा राइट डाउन करके, लिख के। I am damn sure कि आप भी लाइफ में कभी ना कभी किसी ना किसी चीज की वैली में तो रहे होंगे। तो जब हम वैली में होते हैं ना, बहुत सारी लर्निंग्स आती हैं। हाँ यार, अब ये पैसा जो है ना मैं संभालूंगा, आगे से खर्च नहीं करूंगा, मैं इसके ऊपर बहुत you know amazingly काम करूंगा, बिजनेस में अगर कोई लॉस हुआ तो ऐसे इंसान के ऊपर बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करूंगा। लेकिन होता क्या है, जैसे ही वो सिचुएशन चली जाती है, क्योंकि हमने इमोशनल इंटेलिजेंस पे काम नहीं किया, सिचुएशन गई, वो लर्निंग भी उस सिचुएशन के साथ चली जाती है, क्योंकि वो सिचुएशन बेस्ड लर्निंग थी, इमोशन बेस्ड लर्निंग नहीं थी।
लेकिन अगर वो इमोशन के साथ हम उसको कनेक्ट करें और उस इमोशनल इंटेलिजेंस को देखें और उन लर्निंग्स को नोट करें कि हाँ यार, वाकई मैंने पैसे की इज्जत नहीं की, मैंने पैसे को नहीं संभाला, और अब मैं लिखता हूं कि इसकी वजह से मैं लाइफ के वैली में हूं। तो सबसे पहले तो लर्न फ्रॉम द पास्ट से मतलब क्या है कि वो जो गलती, वो जो मिस्टेक, वो जो एनालिसिस आपने किया, उस एनालिसिस को आप राइट डाउन करो, लिखो कि इस वजह से मैं वैली में आया हूं, ये मेरी गलती थी, ये किसी पे गलत ट्रस्ट किया मैंने, या ये मैंने पैसे का सम्मान नहीं किया, या मैंने खुद को। हाँ जी, तो अभी वीडियो रिकॉर्ड करते करते हम भी आ, लाइट की वैली में चले गए थे, तो हमारी स्टूडियो लाइट्स ऑफ है, लेकिन फिर भी हमारे पास एक लाइट है, तो कोशिश करता हूँ कि इस वीडियो को कंप्लीट करूँ क्योंकि कुछ एक लर्निंग्स और बची हैं। तो आई होप कि लाइट उतना मैटर नहीं करती होगी, मैं क्या बात आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो ज़्यादा ज़रूरी है जानना। तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा था कि पास्ट से हमको लर्निंग लेनी है और ऐसी लर्निंग जो हमारे इमोशंस के साथ हम जिसको कनेक्ट कर पाए, सिर्फ उस डाउन टाइम के साथ नहीं कि अगर वैली में हो तो ये काम नहीं करना, नहीं, पीक पर उस चीज को नहीं करना ताकि हम दोबारा से जिंदगी में वो गलती ना करें। और लास्ट जो लर्निंग है ये मैं अपनी तरफ से आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरी ज़िंदगी के जो peaks and valleys के, लाइफ के अप्स एंड डाउन्स के जो एक्सपीरियंसेस हैं वो भी बहुत you know vast हैं, बहुत बड़े हैं। तो मैं क्योंकि एनर्जीज पे बहुत ज़्यादा बात करता हूँ, काम भी करता हूँ, तो आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि बहुत बार आपने ऐसा नोट किया होगा कि जब भी हम किसी स्ट्रेस में हैं या लाइफ की वैली, किसी एक एरिया की वैली में हैं, तो हमारी एनर्जीज बहुत लो हो जाती हैं। होता है कि नहीं ऐसा? एनर्जीज लो हो जाती हैं। ये एनर्जीज एक्चुअल में लो नहीं होती हैं, हमारी एनर्जीज उतनी ही हाई होती हैं जितनी पीक पर होती हैं, लेकिन अब वो एनर्जीज स्ट्रेस में, टेंशन में, वरी में, चिंता करने में सारी एनर्जी खत्म हो रही होती है और हम फील करते हैं कि यार हिम्मत ही नहीं आ रही वापस से उठने की। वो नहीं आएगी क्योंकि आप कंटिन्यूअसली उस चीज पर स्ट्रेस में और टेंशन में और चिंता में अपनी पूरी एनर्जीज को एग्जॉस्ट कर रहे हैं। एनर्जी उतनी ही है। अगर अभी इससे कोई लाइफ का बहुत बड़ा पर्पस, कोई आप लाइफ की किसी स्ट्रगल में हो लेकिन कोई बहुत बड़ा पर्पस मिल जाए एकदम से, या कोई एकदम से गुड न्यूज आ जाए, या एकदम से कोई ऐसा कोई बेकार चीज हो जाए जहां पर आपको एकदम से भाग करके जाना पड़े, आप देखोगे एनर्जी वापस से आ जाएगी। क्यों? क्योंकि एनर्जी तो वही है, एनर्जी का रिजर्वायर अंदर है, लेकिन वो एनर्जी सिर्फ और सिर्फ चिंता करने में खर्च हो रही है। तो चिंता नहीं, चिंतन करना है, चिंता तच तच चिंतन करना है। इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। इसीलिए बोला गया कि चिंता चिता समान है, क्योंकि पूरी एनर्जी को सक कर लेती है चिंता।
माइंड के सारे के सारे 80 बिलियन न्यूरॉन्स सभी उस चिंता में जुट जाते हैं और न सिर्फ ये हमको उस वैली से बाहर नहीं निकलने देते बल्कि डिजीज देते हैं, बीमार बनाते हैं। आपने बहुत बार देखा होगा कि वो इंसान जो किसी लाइफ के एरिया में स्ट्रगल कर रहा है, फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रहा है या किसी भी स्ट्रेस को अपने माइंड में ले रहा है, उसकी उम्र 10 साल ज्यादा दिखने लगेगी। क्यों? क्योंकि उसके सभी के सभी न्यूरॉन्स स्ट्रेस में वो एनर्जी को सक करने लग जाते हैं। पूरी एनर्जी वहां जा रही है जो हमारी लाइफ फोर्स को जानी चाहिए। तो ऐसे समय पर जरूरी है कि आप अपने आप को Reinvent करना सीख सकें। कैसे उस एनर्जी को आप रेगुलेट करेंगे, और एनर्जी से रिलेटेड बहुत से वीडियोस मैं बनाता रहता हूं, आप एनर्जीज को कैसे अवेकन कर सकते हैं, तीन वीडियोस उसके ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, नहीं देखे तो जरूर देखिए। और लास्ट में यही बोलूंगा कि अगर फिर भी आप चाहते हैं कि आप अपनी एनर्जीज को रेगुलेट करें, उस समय पर आप अपनी एनर्जीज को कैसे सही जगह पर चैनलाइज कर सकते हैं, लगा सकते हैं, तो उसके लिए मैं आप लोगों के लिए लाता हूं एक ब्यूटीफुल सा वर्कशॉप, साल में एक बार करता हूं, Reinvent Yourself. आप चाहें तो इस वर्कशॉप में ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत नॉमिनल से अमाउंट में आपकी पूरी जिंदगी को बदलने के अमेजिंग मंत्रास और एनर्जी सीक्रेट्स मैं आपके साथ शेयर करता हूं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको चेक करना मत भूलिएगा। Peaks and Valleys छोटी सी बुक है Spencer Johnson की, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर से जरूर चेक कीजिएगा। और एक और बटन नीचे मिल रहा होगा आपको अंगूठा दिखाने का, ऊपर वाला। <laughs> वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करके जरूर बताइए। बहुत मेहनत करता हूं आपके साथ ये वीडियो शेयर करने के लिए, ताकि ये वीडियोस आपकी लाइफ में कुछ इंपैक्ट क्रिएट कर सकें। और जब से हमारा चैनल वापस आया है, यूट्यूब का एल्गोरिथम हमें थोड़ा सा कम रिकॉग्नाइज कर रहा है, इसलिए अगर आपका साथ मिले, आपके लाइक्स मिले, आपके कमेंट्स मिले, वीडियोस को आप शेयर करें, तो हम भी इस जो है वैली से बाहर निकलेंगे। इसी तरह अपना प्यार देते रहिए और मैं ये वीडियोस आपके लिए लेकर के आता रहूंगा तब तक जब तक आप अपनी जिंदगी के खुद के कोच नहीं बन जाते। और हाँ, हमारी प्लेलिस्ट चेक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जो डिस्क्रिप्शन में भी दे देता हूं और एंड स्क्रीन में भी आपको मिल जाएगी, जिसमें बहुत सी बुक्स का मैंने समरी आपके साथ शेयर किया है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू से रिव्यू किया है। और अगर आप वाकई जिंदगी के डाउन टाइम में हो तो आपको एक बुक जिसका नाम है tough times never last but tough people do, बहुत ही अमेजिंग बुक है। हाँ जी, ये मुझे मिल गई है, देखिए, बाय रॉबर्ट स्कलर। इसकी book summary मैंने शेयर की है आपके साथ, इसका लिंक भी मैं दे देता हूं डिस्क्रिप्शन में भी, यहाँ आई बटन में भी आ जाएगा, आ रहा होगा अभी, और एंड स्क्रीन में भी दे देता हूं, ताकि अगर आप Tough Times को फेस कर रहे हैं तो बहुत काम की समरी आपको ये लगेगी। आपकी जिंदगी खुशियों से भरी हुई है, दुआ करता हूं। I wish you lots and lots of peace, tons of happiness and bundles of success in your life. Be happy, be alive.